जैसे कि आप देख रहे हैं एक खुबसूरत सा लेंगा मेरे पास एक अनार कली पड़ी थी इसको काफी टाइम से में पैन नहीं रही थी मैंने सोचा क्यों ना पनी बेटी के लिए एक सुन्दर सा लेंगा डिजाइन किया जाए अब यह लेंगा डिजाइन कैसे हुआ है आप इसको पहले देख लीजिए बैक से और फ्रॉंस से. यह की सलीउज है और यह लेंगा अब मैंने इसको कैसे बनाया है .. GE पास एक और अनार कली है मैं उसमें आपको बताती हूँ कि मैने बनाया कैसे है this is यहां से इसका जो घेर है उसको अलग करके लहंगा बनाया है और उसमें एक छोटा ही बोर्डर था बिल्कुल लाइट सा क्योंकि मुझे इनहेंस करना था इसकी ब्यूटी तो मैंने इसकी मैचिंग की एक लैस लाई इन करें प्हूंच और लेंथ भी इसकी कम थी और लेंथ बढ़ाने के लिए मैंने यह नीचे वाला बोडर ही उपार यूज किया है अब उपर वाली जो इसका वर्क आपर वाली जो मैंने इसकी टोप बनाना था चोली बनानी थी वह एक रखहा इसको कट किया इसकी स्लीर जो दुपट्टा इतना बड़ा बच्चे के लिए यूसलेस है बच्चा कमफर्टेबल नहीं रहता है तो मैंने इस स्लीज उस डुपट्टे को काट करके स्लीज लगाई थोड़ा फ्रिल लुक दिया और वही बोर्डर जो की लेहंगे में लगाया था वही बोर्डर सहीं मैंने यहां पर लगाए एक छोटा सा बोर्डर लाकर के मैंने इसके फ्रंट पे और बैक पर लगा गया यह देखने में बहुत ही सुन्दर है अगर आपको ऐसे से आइडियास चाहिए सुन्दर सुन्दर लहंगे के तो आप मेरे चैनल को सब्स्राइब कीजिए लाइक कीजिए थेंक यू पाउस हेलो फ्रेंड्स देखिए यह लहंगा कैसा लग रहा है आपको अगर यह लहंगा की स्टीचीज मेतट जानना है तो कमेंट बोक्स में लिखना मत बूलिएगा कमेंट बोक्स में जरूर कमेंट करिएगा